तो कभी चुनाव वुनाव लड़ी हो क्या?
नहीं सर।
तो लड़ोगी?
नहीं सर, ये सर आपसे हम इंस्पायर होते हैं सर।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस बार काशी दौरे पर सबसे आकर्षण का केंद्र जो रहती हैं चंदा जी रहती हैं, जो हमारे साथ मौजूद हैं। अभी अपने खेतों में ये काम कर रही थी और कहा जाए ये अ, बैंक सखी हैं और महिलाओं को अ, बैंक की सुविधा दिलाने के लिए इनका एक समूह चलता है। चंदा जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार भैया।
एक सपना होता है कि प्रधानमंत्री के पास देख लेना पास से, ये एक सपना लोगों का होता है। आपने तो बातचीत की, कैसा लगा मिलकर?
बहुत अच्छा लगा हमको भैया, हम कभी उम्मीद भी नहीं किए थे कि माननीय प्रधानमंत्री जी से हमारी इतनी वार्तालाप होगी और हम अ, उनके सामने अपनी दो बातें बोल पाएँगे। उनसे मिलके हमको बहुत अच्छा लगा और उन्होंने बहुत अच्छे से बात भी की हमसे। ये नहीं लगा कि मा- अ, वो प्रधानमंत्री जी हैं, जैसे नॉर्मल हम लोगों के लिए बैठने की व्यवस्था थी, उन्हीं चेयरों पे माननीय प्रधानमंत्री जी भी बैठे थे, योगी जी भी बैठे थे और बगल में जैसे यहाँ पे हम बैठे हैं तो यहाँ एक ठो लड़का है और माननीय योगी जी हैं, फिर माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, हम लोगों के बगल में बैठे हैं।
तो प्रधानमंत्री हम्म, हम्म, हम्म।
एकदम जैसे लगता है नहीं कि अपनापन जैसा दिखता है उनके अंदर, मतलब ये बिल्कुल भी नहीं लगा वो हमारे बीच आए तो हमारे अपने बन के बात की हमसे, ये हमको बहुत अच्छा लगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। लोग अ, मोदी जी के भाषण सुनने के बाद एकदम मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। मोदी जी आपका भाषण सुनते हैं और आपके एकदम कह लीजिए कि फैन हो जाते हैं।
ये उनका बड़प्पन है भैया, ये उनकी महानता है कि उन्होंने हमारे बारे में अच्छे शब्द बोले और जिसके वजह से कि हमको लोग जानने लगे। ये उनकी महानता है और उन्हीं की वजह से शायद आज हम वहाँ तक पहुँचे, क्योंकि राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से ही जुड़कर हम वहाँ पर पहुँचे हैं। ये उन्हीं की लाई हुई योजना है, तो हम ये सारा श्रेय उन्हीं को देना चाहते हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी को ही देना चाहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम चाहेंगे एक बार जो आपने जिस खनक में बोला था ना, एक बार चाहेंगे एक बार फिर से एक बार बोल दीजिए हमारे दर्शकों के लिए, वही वही अंदाज में एक बार पूरा भाषण चाहेंगे, सिर्फ अ, एक मिनट आप जो जो आपने पीएम मोदी के सामने बोला था।
अब उत अब भैया वही उन्हीं शब्दों का तो प्रयोग नहीं कर पाएँगे, लेकिन कोशिश करते हैं जी, कुछ मिलता जुलता होगा।
हाँ, कुछ मिलता-जुलता हुआ जी।
हाँ। जब हम वहाँ मंच पे प्रस्तुत हुए तो वहाँ पे हमने बोला कि माननीय प्रधानमंत्री जी को हमारा सादर प्रणाम और आपका हमारे ब्लॉक सेवापुरी में स्वागत एवं अभिनंदन है।
हम्म, हम्म, हम्म।
सर मेरा नाम चंदा देवी है, मेरे गांव का नाम रामपुर है जहां हम रहते हैं और ब्लॉक सेवापुरी है, जिला वाराणसी है। हमारे परिवार में कुल हम, हमारे हस्बैंड, हमारे दो बच्चे और हमारी मम्मी सास हैं, कुल मिलाकर हमारे घर में पांच सदस्य हैं। तो समूह में जुड़ने से पहले कि हम अपनी स्थिति उनको बताएं कि सच में खेती शुरू करने के लिए भी तो आर्थिक सहयोग चाहिए तो वो बहुत मुश्किल था पहले मिलना। किसी और जगह से जाके पैसे वगैरह लेना, फिर पाँच परसेंट, दस परसेंट पे ब्याज उनको देना, फिर ये सब बहुत मुश्किल था। तो जब हम समूह से जुड़े, फिर वहाँ से हमारे समूह में अ, सरकार द्वारा जो फंड आने लगे, फिर वहाँ से हम ऋण लेकर खेती की शुरुआत किए। फिर वहाँ से हमको उस सब्ज़ी की खेती से इनकम हुआ बहुत अच्छा तीस हज़ार का, क्योंकि गोभी का मार्केट बहुत अच्छा था, टमाटर का मार्केट बहुत अच्छा था। तो इनकम हुआ तो हम अपना ऋण भी चुकता कर लिए और हमारा प्रॉफिट भी हो गया, तो हम बहुत खुश हो गए। तो मेरा थोड़ा सा आत्मविश्वास बढ़ा कि चलिए खेती को थोड़े और बड़े पैमाने पे बढ़ाते हैं। फिर जब धान का सीजन आया तो फिर एक आए, उनको पैसे की ज़रूरत थी शायद, तो उन्होंने हमको अपना खेत रहनी पे दिया। बोले आप ये हमारा इतना खेत ले लीजिए, हमको एक लाख रुपया दे दीजिए, जब तक हम आपका पैसा नहीं लौटाएंगे खेत वो आपका रहेगा। तो फिर हमने वो खेत रहनी के तौर पे ले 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 लिया, फिर उसमें धान लगा दिया। फिर वो धान उस साल हमारी पैंतीस हज़ार की बिकी उस खेत में से, धान और पुआल मिला के। तो इस तरह से हमारा प्रॉफिट बढ़ा, तो हमारा आत्मविश्वास भी बढ़ा और हमने अपना खेती उसी तरह से मतलब करते गए और आगे बढ़ते गए। फिर एक दिन ब्लॉक पे गए तो मंजू दीदी हमारी बीएमएम है, उनसे हमारी मुलाकात हुई, बोले कि चंदा बैंक सखी का कार्य आया है, आप करेंगी? तो हम कहे ठीक है दीदी, आप उसका कार्य समझा दीजिए हमको।
हम्म, हम्म।
तो उन्होंने हमको ट्रेनिंग दी, अच्छे से समझाई, फिर हमारा चयन कर दी। फिर हम यूनियन बैंक ऑफ इंडिया बरकी में बैंक सखी के पद पर अपना कार्य करने लगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर वहाँ से तो थोड़ी और, अब भाई खेती से तो आ ही रहा था, अब बैंक सखी बन गए तो थोड़ी अब वहाँ से भी तो कुछ इनकम हो गया हमारा। तो दोनों जगह से मिला के मतलब मेरा हो जाता है।
अपने साल में एक लाख तीस हजार रुपए की बात की थी कि हमारी इस बार इस बार की इनकम इतनी है।
जी जी सर, हाँ भैया, तो साल में बारह महीने होते हैं, तो बारह महीने में तो हम एक लाख तीस हज़ार रुपये अर्जित करना बहुत बड़ी बात नहीं है।
तीस हजार। हम्म, हम्म, हम्म।
खास करके धान की, की भी खेती करते हैं, गेहूं की भी खेती करते हैं, प्लस सब्जियों की भी खेती करते हैं और बैंक सखी का भी कार्य करते हैं। तो कुल मिला जुला के साल में धान के भी पैसे आते हैं, गेहूं के भी पैसे आते हैं, सब्जी की भी पैसे आती है और हमारी बैंक सखी का भी पैसा आता है। तो ये बहुत मुश्किल काम नहीं है, इतना हम कर लेते हैं, इसमें झूठ कुछ भी नहीं है, ये सच्ची कहानी है सब।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, मोदी जी से मिलने के बाद लग रहा है कि जो ये एक लाख तीस हजार रुपए है, ये लग रहा है कि आने वाले समय में ये दस लाख रुपए में बदल जाएगा?
नहीं भैया, खेती तो उतनी ही है।
और भी और भी जैसे आपने रेहन लिया तो और भी खेतों को फिर रेहन लेकर या इस तरीके का कदम उठाएंगी?
जैसे हाँ हाँ। हाँ कर हाँ कर सकते हैं, कोई इसमें इशू नहीं है, कर सकते हैं। और और अच्छी रोजगार अगर मिल जाएगी तो और अच्छा काम करने लगेंगे, तो और भी इनकम होना शुरू हो जाएगा फिर।
हम्म, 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 हम्म। इन सारी चीजों के साथ मोदी जी एक बात कहते हैं कि भाई आप कभी चुनाव ना तो नहीं लड़े थे।
नहीं भैया, हम लोग खेती गृहस्थी वाले लोग हैं, बस ये है कि बाहर तो निकलना है ही।
हम्म,
मतलब जब हम अप, अ, जब से राजी अ, अ, ये राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन आई है, तब से हम समूह में जुड़े हैं, फर्स्ट टाइम से।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हम मतलब जितने भी बैंक के खाते हैं, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में बस एक ही ब्रांच है इधर, तो इधर सर सिकड़ी हो गया, मिल्कीपुर है, डोमैला है, बरकी है, पूरे नंदा, बेलवा, इधर पूरे बरियार, रामपुर, नेवढ़िया, डोमनपुर, लहिया, दिलावलपुर, सारे गांव के मतलब खाते समूह के इसी बैंक में खुले हैं। तो हमारा इतने महिलाओं से मिलना जुलना होता है, तो उनसे बातचीत करने से थोड़ा सा हमारा अनुभव बढ़ गया।
हम्म, हम्म,
और हम समूह में हैं तो हमको पहले ये बोलना ही सिखाया जाता है इसमें कि हम किस तरह से अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं। तो मीटिंग जब हम लोग की होती है तो सबसे पहले हम लोग को बोलना ही सिखाया जाता है कि हम अपना परिचय किसी को कैसे दें। तो ये अनुभव मतलब बाहर निकल के काम करके महिलाओं से मिलते हुए आया। जैसे बाहर कोई चीज़ हो गई, जैसे यहाँ मान लीजिए कोई दिक्कत आ गई, ठीक है, तो यहाँ पे दस लोग बीस लोग इकट्ठा हो जाएंगे, तो सब अपनी अपनी बुद्धि बताते हैं ना, ऐसा करिए ये सही हो जाएगा, ऐसा करिए ये ठीक हो जाएगा, ऐसा करिए।
हम्म, हम्म,
उस समय लोग उनकी बातों को नोटिस नहीं करते, लेकिन एक्चुअली क्या होता है कि जिससे वो उसका उपाय निकल आता है, निवारण जिससे होता है, उससे लोगों को मोटिवेशन मिलता है।
हम्म, हम्म,
तो वहाँ पे हम आ, मतलब क्लस्टर हमारा है, वहाँ पे बना हुआ है मिल्कीपुर में, तो हम लोग की मीटिंग होती है तो इतने सारे गांव की महिलाएं इकट्ठा होती हैं, तो सबके आदान प्रदान जो होते हैं, विचार होते हैं, वो होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो फिर इसमें उसमें से फिर उसको डिस्कशन होता है, फिर उसमें समझ में आता है कि किसकी बातें सही हैं, फिर उस पर फोकस किया जाता है। तो उसमें से कुछ हम उनसे सीखते हैं, कुछ वो हमसे सीखती हैं। इसी तरह से मतलब देखिए भैया, कमियां सब में हैं, तो हमेशा उम्र भर इंसान सीखता ही रहता है। तो मीटिंग हम लोग की जब होती है, हम लोग इकट्ठा होते हैं, तो ज़ाहिर ज़ाहिर सी बात नहीं कि हम बैंक सखी हैं तो हमको सब कुछ आता है, ठीक है। तो कुछ गांव की ऐसी महिलाएं भी होती हैं कि वो बिना पढ़े लिखे भी ऐसी बात बोलती हैं कि वो हमको मतलब कि समझ में आता है कि हमसे बेटर है, तो वो चीज़ हमको वहाँ पे सीखने को मिलती है। ये है इसमें।
अच्छा, पीएम मोदी जी ने अ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आपको चुनाव लड़ने का ऑफर दिया है, तो क्या मूड बनाया है आपने?
भैया देखिए, इसके बारे में हम क्या बताएं आपको, आप जिसका हम एग्जैक्ट
नहीं, एक एक प्रधानमंत्री जी ने आपको अगर ऑफर दिया है चुनाव लड़ने, तो आपने क्या सोचा है कि क्या राजनीति की ओर कदम बढ़ाएंगे या जैसे ही हम सेवा का कार्य कर रहे हैं, जैसे लगे हैं खेती किसानी में?
सेवा तो हम मतलब इतने सालों से लगे हुए हैं, एक तरह से महिलाओं को जागरूक ही करते हैं, और उन्होंने इतनी बड़ी बात बोली है तो ये उनकी महानता है। फिर आगे अब जैसा वो सोचें, फिर अब देखते हैं क्या होता है आगे।
अच्छा, आपकी।